हेलो नमस्कार, मैं dr rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। अब हम बातचीत करते हैं <coughs> जो छायावाद, छायावादी युगीन जो पत्रकारिता रही है उस पर। छायावादी युगीन पत्रकारिता एक तरीके से चौथा है छायावादी युगीन हिंदी पत्रकारिता। इसका समय 1918 से 1936 के बीच में है। और वैसे भी छायावाद का जब समय जो निर्धारित किया गया है वो 1918 से लेकर 1936 के बीच में ही है। कुल 18 वर्षों का समय है। उसमें हिंदी पत्रकारिता का क्या रूप था उस पर हम चर्चा करेंगे और कुल कितनी पत्रिकाएं इसमें प्रकाशित होती थीं। हमने बताया कि भारतेंदु पूर्व लगभग 15-16 पत्र पत्रिकाएँ संपादित होती थी। भारतेंदु युगीन में 55, द्विवेदी युगीन में कुल 19 पत्र पत्रिकाएँ प्रकाशित हो रही थी और छायावादी युगीन जो समय था इसमें कुल 28 पत्र पत्रिकाएँ प्रकाशित हो रही थी। ठीक है, और उन्हीं में से गोवा माफिया का सवाल आता है। तो पहले हम देखते हैं सन 1920 ईस्वी में एक पत्र निकलता था चांद, चांद नाम से, और जिसके संपादक थे राम सहगल, राम सहगल और चंडी प्रसाद हृदयेश, चंडी प्रसाद हृदयेश ये कहानीकार रहे हैं और हृदयेश जो है इनका उपनाम है। तो कई बार ये पूछ देता है हृदयेश का पूरा नाम क्या है, तो चंडी प्रसाद है। ठीक है, ये जो पत्र था ये नारी विषयक चीज़ों पर ही केंद्रित था, नारी विषयक। कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है चांद या फिर नारी विषयक कौन पत्र निकल रहा था छायावाद के समय में, तो चांद इसका उत्तर होगा। और इससे जुड़ाव था महादेवी वर्मा का, महादेवी वर्मा का जुड़ाव चांद पत्रिका से था, ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, सन 1922 ईस्वी में एक पत्र निकला जिसका नाम है माधुरी। ठीक, माधुरी नाम है और इसका जो संपादक थे इसके दुलारे लाल भार्गव, दुला, दुलारे लाल भार्गव, ये लखनऊ से प्रकाशित होता था, माधुरी लखनऊ से प्रकाशित होता था। और ये छायावाद की प्रबल समर्थक पत्रिका थी। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि छायावाद का प्रबल समर्थन कौन पत्र कर रहा था, तो वो था माधुरी। और इसका प्रकाशन कहाँ से? लखनऊ से। इससे प्रेमचंद और शिवपूजन सहाय, इनका भी जुड़ाव था। प्रेमचंद और शिवपूजन सहाय का जुड़ाव माधुरी पत्र से था, ये जुड़े हुए थे लोग। ठीक है, तो जब प्रेमचंद से संबंधित सवाल आएगा कि प्रेमचंद का जुड़ाव किन किन पत्रों से था, तो इसमें माधुरी का नाम आएगा, हंस का नाम आता है, जागरण का नाम आता है। ठीक है, इसी तरीके से सवाल बनते हैं, तो इसीलिए बता रहा हूँ उसको। आगे देखते हैं कि छायावाद में और कौन पत्र निकल रहे थे। 1923 में एक पत्र निकल रहा था, काफ़ी फेमस पत्र रहा है। और 1923 में पत्र निकला जिसका नाम है मतवाला, मतवाला नाम से ही है, ये हास्य व्यंग, हास्य व्यंग्य पर आधारित था। मतवाला का जो संपादन किया था, निराला का इससे जुड़ाव था। निराला, जब भी मतवाला का नाम आता है तो निराला का नाम इससे जुड़ जाता है। और निराला ने इसके लिए दो पंक्तियाँ, इसके ध्येय उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए दो पंक्तियाँ लिखी हैं। वो इस प्रकार हैं कि अमीय गरल शशि शीकर रविकर राग विराग भरा प्याला, पीते हैं जो साधक उनका प्यारा मतवाला। ठीक है, ये दो पंक्तियाँ उसके ध्येय के रूप में, मतवाला के ध्येय के रूप में हैं। तो आप देखेंगे कि रामविलास शर्मा ने राग विराग नाम से निराला की कविताओं का संकलन भी किया है, तो यहीं से मुझे लगता है कि इस शब्द को लिया है उन्होंने। तो ये दो पंक्तियाँ भी आ जाती हैं कि किस पत्र से शामिल है, मतलब किस पत्र से संबंधित है। तो ध्यान में रखिए, अमीय गरल शशि शीकर रविकर राग विराग भरा प्याला, पीते हैं जो साधक उनका प्यारा मतवाला। और अपने नाम के अनुरूप ही ये हास्य व्यंग्य प्रधान पत्र था। और जितने भी पत्र इसके पहले थे वो सीरियस टाइप के थे, लेकिन ये था, तो इसको ध्यान में रखने की जरूरत है। इसके बाद सन 1928 ईस्वी में, 1928 ईस्वी में एक पत्र निकला जिसका नाम है विशाल भारत। विशाल भारत, इसके संपादक थे बनारसी दास चतुर्वेदी। बनारसी दास चतुर्वेदी। अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जो मतवाला था ये कलकत्ता से प्रकाशित होता था। कई बार ये भी पूछ देता है, तो ध्यान में रखने की जरूरत है। और विशाल भारत बनारसी दास चतुर्वेदी इसके संपादक थे और ये भी कलकत्ता से निकलता था, कलकत्ता से निकलता था। कुछ समय तक अज्ञेय भी विशाल भारत से जुड़े हुए थे। सच्चिदानंद, हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, इनका भी जुड़ाव था। तो परीक्षा में पूछ देता है, अज्ञेय ने भी कई पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया था और मैंने तो रिसर्च किया अज्ञेय पर, तो थोड़ा सा गंभीर अध्ययन हो गया है। तो कई बार सवाल पूछ दिया जाता है कि प्रतीक, विशाल भारत, ठीक है, तो विशाल भारत से अज्ञेय का भी जुड़ाव रहा है। और मुख्य रूप से संपादक थे बनारसी दास चतुर्वेदी और ये कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था। अगला जो पत्र था 1930 ईस्वी में हंस नाम से पत्र निकला, जिसके संपादक थे प्रेमचंद। प्रेमचंद ने इसका संपादन किया और ये निकलता था काशी से। तो आप देख रहे हैं कि इसके पहले मैंने माधुरी के बारे में जिक्र किया तो वहाँ पर प्रेमचंद का नाम आया और हंस जिसका संपादन प्रेमचंद ने किया था काशी से, और बाद में इसका पुनर्प्रकाशन किया था राजेंद्र यादव ने, दिल्ली से इसका प्रकाशन शुरू हो गया था हंस का, जो कि अभी भी चलता है और उसके भी संपादक को आपको ध्यान में रखने की जरूरत है। लेकिन मूल संस्थापक थे, संपादक थे वो प्रेमचंद थे, ठीक है। 1930 में ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। छायावाद के ही कुछ और पत्र हैं, उन पर विचार कर लेते हैं, जिसमें कि सन 1932 ईस्वी में, 1932 ईस्वी में आ, एक पत्र निकला जिसका नाम है जागरण। जागरण पत्र निकला। इसके जो संपादक थे उनका नाम है शिव पूजन सहाय, शिव पूजन सहाय।
और प्रेमचंद का भी इनसे जुड़ाव था इस पत्र से, ठीक है। इसका प्रकाशन हो रहा था काशी से, मतलब वाराणसी से ही हो रहा था। तो प्रेमचंद को आप जागरण से भी जोड़कर देख सकते हैं, 1932 में हुआ था और ये ज़्यादा दिन तक नहीं चला, दो साल के बाद ये पत्र बंद हो गया। सन 1934 में ये बंद हो गया। क्यों बंद हुआ था? आर्थिक संकट के कारण। एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन सा पत्र था जो कि आर्थिक संकट के कारण बंद हो गया था। वर्तमान में तो बहुत सारे ऐसे आपको दिख जाएंगे। वर्तमान की स्थिति ये है कि जितने भी प्रोफेसर हैं सबका एक पत्र, पत्र पत्रिकारिता है, ठीक है, आ, निकालना पड़ता है, तो इसीलिए बहुत घालमेल हो जाता है याद करने में। खैर अभी हम इसको ही देखते हैं कि 1934 में आर्थिक धनाभाव के कारण ये पत्र बंद हो गया दो साल के बाद ही। फिर 1933 में देखते हैं एक पत्र निकला जिसका नाम है भारत, ठीक, भारत, जिसके संपादक थे नंद दुलारे वाजपेयी। नंद दुलारे वाजपेयी। इसके पहले हमने देखा एक विशाल भारत नाम से, ये केवल है भारत, तो ध्यान में रखने की जरूरत है। नंद दुलारे वाजपेयी ने भारत नाम से पत्र निकाला, कहाँ से? प्रयाग से, प्रयाग से निकाला। और ये जो पत्र था ये छायावाद के आलोचकों की, जो छायावाद की आलोचना करते थे उनकी खबर लेता था, मतलब छायावाद की आलोचना करने वालों की खबर लेता था। ये एग्जाम में पूछ लेता है, छायावाद की आलोचना करने वालों की खबर, ठीक है। मतलब नंददुलारे वाजपेयी को ये तनिक भी पसंद नहीं था कि कोई छायावाद का आलोचना करे, क्योंकि छायावाद पे कई आरोप भी लगे हैं कि ये पलायनवादी था, इसका कोई आम जनता से जुड़ाव नहीं था, सारे कवि अपने अपने निजी जीवन को लेकर रोते गाते रहते थे, ठीक है। तो इसी चीज़ को, लेकिन ये जो पत्र था ऐसे लोगों की आलोचना करता था कि आपके अंदर समझ नहीं है, विवेक नहीं है, छायावाद राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन से जुड़ा हुआ युग है, ठीक है। तो ये 1933 में प्रकाशित हुआ। और एक प्रश्न बहुत आता है कि छायावाद का जो समर्थन था वो माधुरी पत्र कर रहा था, एक तरीके से भारत भी कर रहा है, लेकिन छायावाद की सबसे कड़ी आलोचना जिस पत्र ने किया था उसका नाम है सुधा। सवाल पूछा जाता है, सुधा पत्र छायावाद का प्रबल विरोध किया था या फिर छायावाद विरोधी पत्र था, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रख सकते हैं कि इस तरीके से सवाल आ जाए कि छायावाद का विरोध किस पत्र ने किया था, उसका नाम है सुधा। तो ये पूरा हमने छायावाद युगीन जो हिंदी पत्रकारिता थी उसमें हमने पत्र पत्रिकाओं के प्रकाशन वर्ष, उनके संपादकों के नाम और जहाँ से प्रकाशित होते थे उस स्थान के नाम को, और जो भी कुछ खास चीज़ें थीं उनके बारे में चर्चा किया। उम्मीद है कि पसंद आया होगा। कमेंट्स कर कर जरूर बताइए।